स्वागत है आप सभी का PrepBuddy पे। मैं हूं Vishakha Tripathi. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Delhi University Entrance Test के कुछ Course Details के बारे में। तो शुरू करेंगे MA MSc program in environmental studies. तो आइए देखते हैं कि इस course के लिए हमें कौन-कौन सी चीज़ें पढ़ने हैं जिससे आप इसका entrance इजीली क्वालिफाई कर पाएंगे। तो सबसे पहले इस एग्ज़ाम की एलिजिबिलिटी पे मैं डिस्कस कर लूँ तो इसका नाम है, ये course नेम है MA या MSc program in environmental studies और ये सिर्फ और सिर्फ entrance बेस्ड होते हैं। यानी कि Delhi University में कुछ कोर्सेज हैं जो पीजी के लिए हैं, उसमें मेरिट और entrance दोनों होता है, लेकिन ये स्पेसिफिकली environmental science में entrance बेस्ड होता है, ठीक है। और यहाँ पे एलिजिबिलिटी आप देखेंगे तो ये MA environmental studies के लिए डिफरेंट है एंड MSc environmental studies के लिए इसकी एलिजिबिलिटी अलग है, ठीक है। तो आइए MA के लिए पहले देखते हैं। तो MA, MA के लिए any under graduate, BSc, BASc, BA, BCom honours pass etcetera, okay. यानी कि आप में बस ये सारे कोर्सेज के साथ में आपका बैकग्राउंड होना चाहिए, ठीक है। या यूजी से, यानी आप किसी भी यूनिवर्सिटी से, अ, इन कोर्सेज से अगर आपका यूजी है तो आप इजीली इस पीजी के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। लेकिन आपके पास यहाँ पे आप देखेंगे but having at least one of these subjects, आपके पास इन सब्जेक्ट में से कोई एक सब्जेक्ट जरूर होना चाहिए अपने 10+2 लेवल पे या यूजी में, ओके। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सब्जेक्ट फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, मैथ्स है, ज्योग्राफी है, economics at 10+2 level, okay. यानी कि आपके पास इन कोर्सेज में से, इन, अ, कोर सब्जेक्ट्स में से कोई ना कोई सब्जेक्ट होना चाहिए। फिर अगर देख सकते हैं इनकी एलिजिबिलिटी बीटेक वालों की भी है, ठीक है। Degree from any university institution recognised by UGC AICTE, okay. और यहाँ पे मार्क्स जो रिक्वायरमेंट्स हैं मार्क्स के वो हैं 50% और एबव मार्क्स इन एग्रीगेट और, अ, इक्विवेलेंट ग्रेड, ओके। तो ये MA entrance के लिए है। अब बात करेंगे MSc environmentalscience के लिए। तो any under graduate BSc, BA, SC honours 3 year course after 10+2 from University of Delhi और any other university whose examination is recognised as equivalent fulfilling other condition of eligibility, okay, but having at least one of these subjects. यहाँ पे भी आप देख, देख सकते हैं कि आपको इन सब्जेक्ट में से कोई ना कोई एक सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए, जैसे कि फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है and maths at 10+2 level. और BTech, BE degree from any university institution recognised by UGC AICTE, okay. और इसके भी, भी मार्क्स रिक्वायरमेंट में 55% और एबव मार्क्स इज एग्रीगेट और इक्विवेलेंट ग्रेड, ओके। तो आप यहाँ पे ये प्रोग्राम देख सकते हैं, ये इसका स्ट्रक्चर देख सकते हैं कि इस course में entrance बेस्ड होगा। ये MA के लिए यहाँ पे इसकी रिक्वायरमेंट और यहाँ पे MSc के लिए। अब मैं इस कोर्स में आपको बताती हूँ कि MSc के लिए आपको syllabus क्या पढ़ना है। पहले मैं एक बात बता दूँ कि यहाँ पे पीजी कोर्सेज़ के लिए कोई भी एक डिफाइंड syllabus नहीं है, ठीक है। आपको डीयू के ऑफिशियल साइट पे कोई डिफाइंड syllabus नहीं मिलेगा। तो अगर आपको ये preparation करना है तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को ध्यान में रखते हुए इसमें syllabus कुछ इंक्लूड किए गए हैं। आइए मैं दिखाती हूँ, ठीक है। यानी आपको रिक्वायर्ड है MSc entrance के लिए, MSc, अ, साइंस के लिए आपको ये MSc के लिए आपको ये syllabus देखना है, जिसमें आप पढ़ेंगे earth and earth surface process, physics and chemistry of environment, water and water resources, ecology, ecosystem, systematics and biogeography, land and soil conservation and management, environmental biotechnology, biodiversity conservation, urban ecosystem and soil. यानी आप यहाँ पे जो देख सकते हैं ये टोटल आपका syllabus है। इतने चीज़ के बारे में आपको, क्योंकि ये syllabus जो इसका बनाया गया है, यानी कि आपको मेनली अगर पीजी के लिए वहाँ पे MSc के लिए entrance देना है तो सिंपली आपको नेट जेआरएफ जैसा syllabus आपको prepare करना होगा। क्योंकि ये Delhi University का है तो जाहिर सी बात है बहुत ईजी नहीं होगा, तो उसके लिए आपको अच्छी तैयारी के लिए, लेकिन हाँ इम्पॉसिबल भी नहीं है, इजीली आप इसे क्वालिफाई कर सकते हैं, बस आपकी preparation अच्छी होनी चाहिए। तो preparation में आप ये सारे कंटेंट इन्वॉल्व करें, इतनी सारी चीज़ें आपको पढ़नी है, syllabus, और इस पर ऑब्जेक्टिव में सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो इसको मैं MSc environmental science entrance test syllabus है, ये यूनिट वाइज है, मैंने यूनिट में आपको डिवाइड करके दिया है। आप मैं इजीली यहाँ से देख सकते हैं और ये टॉपिक्स पढ़ सकते हैं। और अगर इसकी preparation के लिए आपको इसका कंटेंट, इस पर लेक्चर वीडियो चाहिए तो आप हमारे चैनल prepbuddy पे विजिट करिए, वहाँ पे बीएससी और MSc entrance के एग्जामिनेशन के सेक्शन है, वहाँ से आप इजीली इसके, इसके बारे में देख सकते हैं, ठीक है। यानी आप यहाँ पे यूनिट वन इकोलॉजी और environment के बारे में देखेंगे, यानी इकोलॉजी और environment के बारे में आपको सब आना चाहिए। Scope, branches, ecology, components of environment, atmosphere. मैंने ये इकोलॉजी के कोर्सेज अपने चैनल पे पढ़ा रखे हैं, आप चाहें तो वहाँ से ये पर टॉपिक वीडियो लेक्चर के फॉर्म में देख सकते हैं, ठीक है। तो ये यूनिट वन है इसका। सेकेंड यूनिट पे आप बात करेंगे तो basic component of ecosystem, structure and function, aspect of an ecosystem, trophic structure, ecological niche, ecological dominance, stability, diversity rules, homeostasis etcetera. इतने सारे टॉपिक्स आप यहाँ पे टॉपिक्स नोट कर सकते हैं अपने, अ, नोटबुक में और उसे prepare कर सकते हैं। फिर यूनिट नंबर थर्ड पे आएंगे तो fundamental scope and relevance of environmental geology, okay. फिर उसका इंटरेक्शन लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, बायोस्फीयर से और हाइड्रोस्फीयर से क्या है। फिर earth materials, mineral, rock, soil, इन सब के बारे में आपको पढ़ना है।
यूनिट नंबर फोर पे आएंगे तो इसको स्कोप ऑफ environmental केमिस्ट्री के बारे में आपको पढ़ना है। और देखिए यहाँ पे मैंने सब टॉपिक नोट किए हैं आपकी आ, मतलब आपके लिए, ताकि आप इसको इजीली देख के इन टॉपिक्स के बारे में सर्च करके पढ़ सकें। देखिए आपके पास अगर कोई मटेरियल अवेलेबल नहीं हो तो आप गूगल भी कर सकते हैं इन चीज़ों को, इनके बारे में आप इजीली पढ़ सकते हैं, यानी आप इसके लिए इजीली प्रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने टॉपिक से लेके सब टॉपिक सारे डिवीज़न को यहाँ पे बता रखा है ताकि आप इसे इजीली लर्न कर पाएँ। यूनिट फाइव में आएंगे तो स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रोबियल सेल्स के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें सेल कंस्टिट्यूएंट्स है, difference between eukaryotic prokaryotic cells हैं, इन सब के बारे में। और फिर नेक्स्ट आएंगे waste management and resources conservation. Okay, waste management और रिसोर्सेज कंजर्वेशन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, तो आप इसको देख सकते हैं, अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। और ये ना कि सिर्फ आप Delhi University Entrance के लिए तैयार हो जाएंगे, बल्कि आप बहुत से कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए भी आप प्रिपेयर हो जाएंगे। Sources of energy, fossil fuel, nuclear wave, solar and geothermal energies and noise oscillation, motion, wave phenomena, ये सारी चीज़ें भी आपको पढ़नी है। यूनिट नंबर एट में natural waters, distribution of micro organism in the aquatic environment, यानी एक्वेटिक लाइफ के बारे में आपको पूरा पढ़ना है। यहाँ पे देख सकते हैं मरीन लाइफ के बारे में। Okay, unit nine is natural resources and association associated problems. Okay, forest resources के बारे में, urban areas, deforestation, exploitation, over exploitation, ये सब क्या होता है, इन सब के बारे में पढ़ना है आपको। यूनिट टेन में application of biotechnology in pollution management देखेंगे, इम्यूनो एसेसेस पढ़ेंगे, डीएनए बेस्ड मेथड्स पढ़ेंगे, यूज ऑफ बायो सेंसर्स पढ़ेंगे और सारी चीज़ें, यानी बायोटेक्नोलॉजी के बारे में आप इसमें डिटेल में पढ़ेंगे। तो ये रहा पूरा MA MSc entrance के लिए syllabus आपका। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नए कोर्सेज को लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद। और आपको अगर ये कोर्स पढ़ना हो तो आप हमारे वेबसाइट पर विजिट करना ना भूलें, वहाँ पे आपको इसके बारे में सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे, डिटेल्ड preparation हो जाएगी आपकी। Okay, thank you.